गलती को सुधारे और बाकी दो लोग सवासीट विशेश का धनबाद और चत्रा से हमारे छत्रिय समाज के ही प्रतिनिधी को टिकट से समझेंगे कि हमारे समाज को दरकिनार करते हुए वहां की सीट चतरा की सीट अगर श्री कमलेश सिंग जी को जाता है तो वह सीट हंड्रेट परसेंट बीजेपी के जोली में आनी है और सिर्फ बीजेपी के जोली में एक सीट नहीं आनी है उसका प्रभाव पुरे जारखन में पढ़ना है पुरे देश में पढ़ना है। जो है भाजपा की प्रतित तमाम छत्रिय समाज के लोगों ने जाहिर किये हम यहाँ पर बात करते हैं छत्रिय समाज के लोग हैं क्या कहेंगे जो दो कैंड़ेट थे उनका भी नाम लिश्ट से बाहर हो गया है और अब तक घोसना कुछ नहीं हुई है। उस पर भी वो किसी अन्य जाती के प्रत्यासी को टिकट देने का मन बना रहा है। हमारे इस बैठक में यही निर्ने हुआ कि भाजपा अपनी पहले की गलती से सीख लेते हुए जो बिजान सभा में उन्होंने गलती की थी छत्रिय नित्रितों को नजर अंदाज करने का उसके परिनाम को वो देख चुकी है। इसमें भी वो ऐसा ही भूल करेगी तो मजबूरन हमारा समाज जो है ऐसी नजर अंदाज करने की जो भाजपा की प्रयास है उसको बरदास्त नहीं करेगा और उसके खिलाफ जो भी उचित निर्ने होगा समाज अपने बैठक में फिर लेगा। इसलिए हमारा मांग है कि भाजपा समय रहते हुए अपनी गलती को सुधारे और बाकी दो लोग सवासिट विशेश कर धनवाद और चत्रा से हमारे चत्रिये समाज के ही प्रतिनिधी को टिकट दे। और उसमें भी चत्रा में जो वहां के अस्थानिये माटी के रहे पुत्र है और हमारे समाज के मुखे संग्रक्षक भी है अखिल भारतिये चत्रिये महासभा के तीन बार विधायक रह चुके हैं पुर्मे मंत्री रह चुके हैं स्री कमलेश सिंग को उसमें प्रसरे दिया ज सके कि वो छत्रिय समाज जीत के आएगा भाजपा की टिकट पर हर बार अंदेखी की जारी है चाहे विधान सबाचुनाओं में देखें मंत्री मंडल में आप लोग लगतार मांग कर रहें तो आखिर कारण का है कि छत्रिय समाज की अंदेखी तमाम लोग कर रहे हैं भाजपा से लेकर एक से महापुरूसीशिस पेडा हुए इसस समाज में इससे समाज का समाज को उपranch richt कर दे हुए चाये यूप में भाजपा सरकार हो जो चल रही है इसका कामियाजा और तो भाजपा सरकार समय रहते भाजपा से बात की है पत्र लिखा तो क्या कुछ हुआ ह вопрос देखेँ, एक दो दिन में पिक्चर की लियर हो जाएगा इस मामले, जारखंड के मामले को लेकर, हमारे राष्टिय अध्यक्ष जो है, महेंदर सिंग तवर जी काफी स्रियस है। जारकंड में ही पड़ेगा इसका असर तेस लेवल पर भाजपा के चुनाओं में पड़ेगा जारकंड के दो लोग साबा जो सीट पर है उन दोनों सीटों पर आप लोग समाज के बात वरते हैं दोनों सीट हमारा देखिए पूर से उठा के देखिए उस चुनाओं का गनित धन्बाद हो या चत्रा हो अधिकांस ता वहाँ चत्रिय समाज के लोग ही बीज़ई होते आए हैं तो हर तरह से अगर देखा जाए पूर के लगतार अजादिस लिगाज तक तो सब कुछ देखते हुए उनका कार सलीव अच्छा रहा है लगतार जितते आ रहा है तो वैसे सीट पर भी अगर उपएक्षा की जाएगी जिता हुआ सीट हमारा है समाज का अगर वैसे सीट पर भी उपएक्षा की जाएगी तो हम तो यहीं समझेंगे कि हमारे समाज को दरकिनार करते हुए सोतेला ब्योहर किया जा रहा है अक्यावल भोट के लिए यूज़ किया जा रहा है हमारे समाज को इसको अब समाज हमारा परदास नहीं करेगा सिधे तोर पर धनबाद और चत्रा सीट पर जो है वो चत्रिय समाज के केंड़ेट की है तो हमारा उस चत्र से जो लगाव है पहचान है उस मिटी से जो लोगों का लगाव है और एक दूसरे से मिल समझते हैं तो हम समझते हैं कि सबसे अगर लोग प्रिये कंडेट कोई होगा उस छेतर के लिए जो गर्थ सुनिशित किया जाए तो कम्रेश्चिंग है अधरवाइज अगर भाजपा को बीजेपी को कोई बड़ी स तो उसमें भी कोई छत्रिये परिवार का अगर बड़ी पावर उनको दिखे की कि वो सुटे बुले तो हमारी कोई बिरोध ब्यक्तिकत कंडेट पर नहीं हो सकता है कि हम इस कंडेट के लिए अंधुलन करेंगे नहीं करेंगे हमारा प्रतिनीधित जाती का होना चाहिए हमा पर जो सांसस सुनिल सिंग है उन पर बाहरी भित्री का भी आरोप लग रहा है तो कहीं न कहीं जब कमलेश सिंग को टिकट मिलता है तो फायदा कितना मिलेगा भाजपा को फायदा भाजपा को तो डबल डेड़िया मिलेगा क्योंकि वो लोकल परतिनीधित है और तीन-तीन कि वोट का परतिसेत हमारा पहले से डेड़ गुना बढ़ जाएगा आप लोग भी चत्रा गय हुए थे वहाँ पर सर्वे किया तब कमलेश सिंग के नाम को आगे लेकर आ रहे तो क्या कुछ महाँ फिडबैक आप लोगोंको मिला फिडबैक तो आपको बार-बार बताय जा रहा है कि तीन बार से उसी छेत्रे से विधायक रहे आप सोचिए बीजेपी बीजेपी आज बीजेपी ने जो देश में काम किया है उसको देखके बीजेपी का एक कहिए तो एक पुरा एक महौल चल रहा है एक हवा चल रहा है देश में जब NCP से निर्दलिये जो ब्यक्त उस छेत्रे से बार बार बिधायक बन सकता है, अगर BJP से सीट मिलता है तो आप बताइए आपको कोई संका है, आप से मैं पुछ रहाँ, आपको कोई संका है, हम लोगों को तो संका नहीं है, वहां की सीट, 14 की सीट, अगर श्री कमलेश सिंग जी को जाता है, तो वो सीट 100% BJP के जोली में आनी है और सिर्फ बिजेपी के जोली में एक सिर्फ नहीं आनी है उसका परभाव पुरे जारखंड में पढ़ना है पुरे देश में पढ़ना है क्योंकि आपने एक और कोश्चन किया था वड़ा अच्छा कोश्चन किया था कि लोक साबा हो या फिर बिदान साबा हो नदर दाज किया जा रहा है देखिए मैंने पहले भी बोला था छत्रिये के इतिहास देखिए चत्रिये का पाचान क्या होता है देखिए लोगों को डर होता है कि कहीं चत्रिये हर जगे नित्रित्व करने लगे तो फिर हमें मौका ही नहीं मिलेगा क्योंकि चत्रिये से बढ़िया नित्रित्व और कोई करने ही सकता है हाकिकत यही है तो हम आगरा पुर्बग कहना चाहेंगे कि डरने की जरूरत नहीं है, चत्रिये कभी पीछे से वार नहीं करता है, चत्रिये वही करता है जो सही होता है, इसलिए बाकी चीजें तो तीर कमान से निकल चुकी है, इन्होंने 11 सीटों का तो घुसना कर दिया है, अब हमारे पास नहीं नहीं तो हम तो छे मांगते, लेकिन अब बचे हुए तीन है, उसमें क्रिप्या करके अटलिस्ट दो सीटे हम लोगों को इंस्योर किया जाए, जिसमें चत्रा के लिए स्री कमलेश कुमार सिंग जी का एकदम नाम आए, क्योंकि वहां की जनता से लेके हम सब 100% सुरक पहले बोल चुके हैं, इसका परभाव बीजेपी पहले भी देख चुकी है, तो छत्रीय जब अपने पर आ जाते है, तो फिर आगे बोलने की ज़रुरत नहीं है, इसलिए मैं फिर से आगरा पुर्बग कहना चाहता हूं, कि जो तीन सीटों का घोसना करनी है, उसमें मीनिम इकम दो सीटें चत्रीयों को जोली में डाला जाए, ताकि वो सीट भी इनसी ओर हो सके, बसुर्बग कर रहे हैं, तो इसका खामियाजा चुनाओं में भाजपा को भूगतना पड़ सकता है, अब देखना हूगा कि आखिर आने वाले दिनों में जो लिष्ट आने वाले उस में क्या कुछ देखने को मिलता है, आप बने रहें देन्यूस पोस्ट के साथ, अपने सहयोगी रवी के साथ, समीर देन्यूस पोस्ट, राची